संजे बोले उस प्रकार करुणा से व्याक और आस्वों से पूर्ण तथा व्याकुल ने त्रों वाले शोक युक्त उस अर्जुन के प्रती भगवान मदुसूधन ने यह वचन कहा हे अर्जुन तुझे इस असमय में यह मोह इस हेतु से प्राप्थ हुआ क्योंकि न तो यह श्रेष्ट पुर्शों द्वारा आचरित है न स्वर्ग को देने वाला है और न कीर्थी को करने वाला ही है इसलिए हे अर्जुन न पुनसक्ता को मत प्राप्थ हो तुझे यह उचित नहीं जान पड़ती हे परंतप हरदे की तुझ दुर्बलता को त्याग कर युद के लिए खड़ा हो जा अर्जुन बोले हे मदुसोधन मैं रन भूमी में किस प्रकार बानों से भिश्म पितामह और द्रोनाचारिय के विरुथ लड़ूंगा क्योंकि हे अरिसुदन वे दोनों ही पूजनिया है इसलिए इन महाणुभाव गुरुजुनो को ना मार कर मैं इस लोक में भिक्षा का अन भी खाना कल्यान कारग समझता हूँ क्योंकि गुरु जुनों को मार कर भी इस लोक में मैं रुधिर से सुने हुए अर्थ और काम रूप भोगो को ही तो भोगूंगा हम यहे भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद्र करना और ना करना इन दोनों में से कौन सा श्रेष्ट है अथ्वा यहे भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वो जीतेंगे और जिनको मार कर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही हमारे आत्मिया गृत राश्ट्र के पुत्र हमारे मुकाबले में खड़े हैं इसलिए कायरता रूप दोश से उपहत हुए स्वभाव वाला तथा धर्म के विशय में मोहित चित हुआ मैं आप से पूछता हूँ कि जो साधन निश्चित कल्यान का रखो वह मेरे लिए कहिए क्योंकि मैं आप का शिश्य हूँ इसलिए आपके शरन हुए मुझको शिक्षा दीजिए क्योंकि भूमी में निश्कंटक, धन धान्य संपन, राजियों को और देवताओं के स्वामी पने को प्राप्थो कर भी मैं उस उपाय को नहीं देखता हूँ जो मेरी इंद्रियों के सुखाने वाले शोग को दूर कर सके। अंतरियामी श्री कृष्ण महराज दोनों सेनाओं के बीच में शोग करते हुए उस अरजुन को हसते हुए यह वचन बोले। श्री भगवान बोले, हे अरजुन तूना शोग करने योग्य मनुश्यों के लिए शोग करता है और पंडितों के से वचनों को कहता है परंतु जिनके प्रान चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्रान नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित जन शोग नहीं करते। ना तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था, अत्वा ये राजा लोग नहीं थे और ना ऐसा ही है कि इस से आगे हम सभी नहीं रहेंगे। जैसे जीव आत्मा की इस देहे में बालकपन, जवानी और व्रिधा अवस्था होती है, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ती होती है, उस विशय में धीर पुरुष मोहित नहीं होता। हे कुंती पुत्र, सर्दी, गर्मी और सुख दुख को देने वाले इंद्रिय और विश्यों के सैयोग तो उत्पत्ति विनाश शील और अनित्य हैं, इसलिए हे भारत उनको तु सहन कर। क्योंकि हे पुरुष रेष्ट दुख सुखों को समान समझने वाले, जिस धीर पुरुष को ये इंद्रिय और विश्यों के सैयोग वयाकुल नहीं करते, वह मोक्ष के योग्य होता है। असत वस्तु की तो सत्ता नहीं है और सत्त का अभाव नहीं है। इस प्रकार इन दोनों का ही तत्व तत्व ज्यानी पुरुष द्वारा देखा गया है। नाश रहित तो तू उसको जान जिससे यह संपून जगत द्रिश्यो वर्ग वयाक्त है। इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी स्मर्थ नहीं है। इस नाश रहित अव प्रमेय नित्य स्वरूप जीव आत्मा के ये सब शरीर नाशवान कहे गए है। इसलिए हे भरतवनशी अरजुन तो युद कर। जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसको मरा मानता है वे दोनों ही नहीं जानते क्योंकि यह आत्मा वास्तव में ना तो किसी को मारता है और ना किसी के द्वारा मारा जाता है। यह आत्मा किसी काल में भी ना तो जनमता है और ना मरता ही है सथान यह उत्पन होकर फिर होने वाला ही है क्योंकि यह अजन्मा, नित्य, सनातन और पुरातन है शरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता हे पुरुष इस आत्मा को नाश रहित, नित्य, अजनमा और अव्यय जानता है वह पुरुष कैसे किसी को मरवाता है और कैसे किसी को मारता है जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर दूसरे नए वस्त्रों को ग्रहन करता है वैसे ही जीव आत्मा पुराने शरीर को त्याग कर दूसरे नए शरीरों को प्राथ होता है इस आत्मा को शस्त्र नहीं काट सकते, इसको आग नहीं जला सकती, इसको जल नहीं गला सकता और वायू नहीं सुखा सकता क्योंकि यह आत्मा अच्छेद्य है, यह आत्मा अदहाए है, अकेलिध्य है और नीसंदेहे असोश्य है तथा यह आत्मा निध्य, सर्वव्यापी, अचल, स्थिर रहने वाला और सनातन है यह आत्मा अव्यक्त है, यह आत्मा अचिंतन्य है, यह आत्मा विकार रहित कहा जाता है इससे हे अर्जुन इस आत्मा को उप्युक्त प्रकार से जानकर तुशोग करने को योगि नहीं है अर्थार्थ तुझे शोग करना उचित नहीं है किन्तु यदि तु इस आत्मा को सदा जनमने वाला तथा सदा मरने वाला मानता हो तो भी हे महा बाहो तु इस प्रकार शोग करने को योग्य नहीं है क्योंकि इस मान्यका के अनुसार जन्मे हुए की मृत्यू निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है इससे भी इस बिना उपाय वाले विशय में तुशोग करने को योग्य नहीं है ये अर्जुन संपूर्ण प्रानी जनम से पहले अप्रकट है और मरने के बार भी अप्रकट हो जाने वाले हैं केवल बीच में ही प्रकट हैं फिर ऐसी स्तिती में क्या शोग करना है कोई एक महा पुरुष ही इस आत्मा को आश्चर्य की भाती देखता है और वैसे ही दूसरा कोई महा पुरुष ही इसके तत्व का आश्चर्य की भाती वर्नन करता है तथा दूसरा कोई अधिकारी पुरुष ही किसे आश्चर्य की भाती सुनता है और कोई-कोई तो सुन कर भी इसको नहीं जानता हे अर्जुन यह आत्मा सबके शरीरों में सदा ही अवध्य है इस कारण संपून प्राणियों के लिए तुशोक करने के योग्य नहीं है कथा अपने धर्म को देख कर भी तू भय करने योग्य नहीं है अर्थार्थ तुझे भय नहीं करना चाहिए क्योंकि क्षत्रिय के लिए धर्म युग युद से बढ़ कर दूसरा कोई कल्यान कारी करतग्य नहीं है के पार्थ अपने आप प्राफ्व हुए और खुले हुए स्वर्ग के द्वार्गु इस प्रकार के युद को भाग्यवान शत्रिय लोग ही पाते हैं किन्तु यदि तु इस धर्म युक्त युद को नहीं करेगा, तो स्वधर्म और कीर्थी को खो कर आपको प्राप्थ होगा। अथा सब लोग तेरी बहुत काल तक रहने वाली अप्त कीर्थी का भी कथन करेंगे। और मानन्य पुरुष के लिए अपकीर्थी मरन से भी बढ़कर है। और जिनकी दृष्टी में तु पहले बहुत सम्मानित होकर अब लगूता को प्राप्थ होगा। वे महारती लोग तुझे भय के कारण युद से हटा हुआ मानेगे। तेरे बैरी लोग तेरे सामर्थ्य की निंदा करते हुए तुझे बहुत से न कहने योग्यवजन भी कहेंगे। उससे अधिक दुख और क्या होगा। या तो तु युद में मारा जाकर स्वर्ग को प्राप्थ होगा। अत्वा संग्राम में जीत कर पृत्वी का राज्य भोगेगा। इस कारण हे अरजुन तु युद के लिए निश्चे करके खड़ा होजा। जै पराजय, लाभानी और सुख दुख को समान समझ कर उसके बाद युद के लिए तयार होजा। इस प्रकार युद करने से तु पापो को नहीं प्राप्थ होगा। ये पार्थ यह बुद्धी तेरे लिए ज्ञान योग के विशय में कही गई और अब तु इसको कर्म योग के विशय में सुन, जिस बुद्धी से युक्त हुआ तु कर्मों के बंधन को भलीभाती त्याग देगा अर्थार्थ सर्वथा नश्च कर डालेगा। इस कर्म योग में आरंभ का अर्थार्थ बीज का नाश्च नहीं है और उल्टा फल्स्वरूप दोश भी नहीं है। बलिक इस कर्म योग रूप धर्म का थोड़ा सा भी साधन जन्म मृत्यू रूप महान भय से रक्षा कर लेता है। हे अर्जुन इस कर्म योग में निश्यात्मी का बुद्धी एक ही होती है। किन्तु अस्थिर विचार वाले विवेखी सकाम मनुश्यों की बुद्धिया निश्च ही बहुत भेदों वाली और अनंत होती है। हे अर्जुन जो भोगों में तनमय हो रहे हैं, जो कर्म फल के प्रशन्सक वेद वाक्षियों में ही प्रीती रखते हैं, जिनकी बुद्धी में स्वर्ग ही परम प्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है। ऐसा कहने वाले हैं, वे अविवे की जन इस प्रकार की जिस पुष्पित अर्थार्थ दिखाओं शोभायुत वानी को कहा करते हैं, जो की जन रूप कर्मफल देने वाली एवं भोग तथा एश्वर्य की प्राप्ति के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वर्नन करने वाली हैं। उस वानी द्वारा जिनका चित हर लिया गया है जो भोग और एश्वर्य में अत्यंत आ सक्त हैं, उन पुर्षों की परमात्मा में निश्यात्मी का भुद्धी नहीं होती। हे अर्जुन, वेद उप्युक्त प्रकार से तीनों बुनों के कार्य रूप समस्त भोगों एवं उनके साध्नों का प्रतिपादन करने वाले हैं। इसलिए तु उन भोगों एवं उनके साध्नों में आसक्ती हीन, हर्ष, शोकादी द्वन्दों से रहित, नित्य वस्तू, परमात्मा मिस्तित, योग, शेम को न चाहने वाला और स्वाधीन अंत्ह करन वाला हूँ। सब और से परिपून जलाशय के प्राप्त हो जाने पर, छोटे जलाशय में मनुश्य का जितना प्रियोजन रहता है, ब्रह्म को कत्व से जानने वाले ब्रहमन का स्मस्त वेदों में उतना ही प्रियोजन रह जाता है। तेरा कर्म करने में ही अधिकार है, उसके फलों में कभी नहीं, इसलिए तू कर्मों के फल का ही तू मत हो, तथा तेरी कर्म न करने में भी आसकती ना हो। हे धनन्जय तू आसकती को त्याक कर, तता सिध्धी और असिध्धी में समान बुद्धिवाला होकर, योग में स्तित हुआ कर्तव्य कर्मों को कर, सम्तव ही योग कहलाता है, जो कुछ भी कर्म किया जाए, उसके पूर्ण होने और न होने में, तथा उसके फल में संभाव मेहने का नाम सम्तव है, इस सम्तव रूप बुद्धी योग से सकाम कर्म अत्यन्थी निम्नश्रेनी का है, इसलिए हे धनन्जय तू सम्बुद्धी में ही रक्षा का उपाय ठून, अर्थार्थ बुद्धी योग का ही आश्रे ब्रहन कर, क्योंकि फल के हे तू बनने वाल अत्यन्थ दीन है, सम्बुद्धी योप्त, पुरुष, पुन्य और पाप दोनों को इसी लोक में त्याग देता है, अर्थार्थ उनसे मुक्त हो जाता है, इस से तू सम्तव रूप योग में लग जाता है, यह सम्तव रूप योग ही कर्मों में कुशलता है, कर्म बंधन से छूपने का उपाय है क्योंकि सम्भुध्धी से युक्त ज्यानी जन कर्मों से उत्पन होने वाले फल को द्याक कर जन्म रूप बंधन से मुक्थो निर्विकार परंपद को प्राप्थ हो जाते हैं जिस काल में तेरी बुध्धी मोहोरू दलदल को भली भांती पार कर जाएगी उस समय तुई सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोग और परलोग संभंधी सभी भोगों से बैराग्य को प्राप्थ हो जाएगा भांती भांती के वचनों को सुनने से विचलित हुई तेरी बुध्धी जब परमात्मा में अचल और स्थिर ठहर जाएगी तब तुई योग को प्राप्थ हो जाएगा और थार्थ तेरा परमात्मा से नित्य संयोग हो जाएगा अर्जुन बोले हे केशव समाधी में स्तित परमात्मा को प्राप्थ हुए स्तिर बुध्धी पुरुष का क्या लक्षन है वह स्तिर बुध्धी पुरुष कैसे बोलता है कैसे बैठता है और कैसे चलता है श्री भगवान बोले हे अर्जुन जिस काल में यह पुरुष मन में स्थित संपूर्ण कामनाओं को भली भांती प्याग देता है और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है उस काल में वह स्थित प्रज्य कहा जाता है दुखों की प्राप्ती होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता सुखों की प्राप्ती में जो सर्वता नहीं स्प्रिय है तथा जिसके राग, भय और क्रोध नश्ठ हो गए है ऐसा मुनी स्थिर बुद्धी कहा जाता है जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित हुआ उस उस शुब या अशुब वस्तु को प्राप्त होकर न प्रसन होता है और न द्वेश करता है उसकी बुद्धी स्थिर है और पच्वा सब और से अपने अंगों को जैसे समेट लेता है वैसे ही जब यह पुरुष इंद्रियों के विश्यों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है तब उसकी बुद्धी स्थिर है ऐसा समझना चाहिए इंद्रियों के द्वारा विश्यों को ग्रहन न करने वाले पुरुष के भी केवल विशय तो नीवरित हो जाते हैं पर अंदू उनमें रहने वाली आसकती नीवरित नहीं होती इस स्थित प्रग्य पुरुष की तो आसकती भी परमात्मा का शाक्षाद कार करके निवरित हो जाती है ये अर्जुन आसकती का नाश ना होने के कारण ये प्रम्थन स्वभावाली इंद्रियां यतन करते हुए पुद्धीमान पुरुष के मन को भी बलात हर लेती है इसलिए साधक को चाहिए कि वह उन संपून इंद्रियों को वश में करके समाहित चित हुआ मेरे परायन होकर ध्यान में बैठे क्योंकि जिस पुरुष की इंद्रियां वश में होती है उसकी भुद्धी स्तिर हो जाती है विश्यों का चिंतन करने वाले पुरुष की उन विश्यों में आसक्ती हो जाती है आसक्ती से उन विश्यों की कामना उत्पन होती है और कामना में विग्ण पढ़ने से क्रोध उत्पन होता है क्रोध से अत्यन्त मूड भाव उत्पन हो जाता है मूर भाव से स्मृत्ती में भ्रम हो जाता है, स्मृत्ती में भ्रम हो जाने से बुध्धी अर्थार्थ ज्यान शक्ती का नाश हो जाता है और बुध्धी का नाश हो जाने से यह पुरुष अपनी स्तिती से गिर जाता है करन्तु अपने अधीन किये हुए अंतह करन वाला साधक अपने वश में की हुई राग द्वेश्य रहित इंद्रियों द्वारा विश्यों में विच्रन करता हुआ अंतह करन की प्रसनता को प्राप्थ होता है अंतह करन की प्रसनता होने पर इसकी संपूर्ण दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसन्न चित वाले कर्म योगी की बुद्धी शीग्रही सब ओर से हट कर एक परमात्मा में ही भली भांती स्तिर हो जाती है न जीते हुए मन और इंद्रियों वाले पुरुष में निश्चयात्मी का बुद्धी नहीं होती और उस अयुक मनुश्य के अंतह करन में भावना भी नहीं होती तथा भावनाहीन मनुश्य को शांती नहीं मिलती और शांती रहित मनुश्य को सुख कैसे मिल सकता है क्योंकि जैसे जल में चलने वाली नाव को वायू हर लेती है वैसे ही विश्यों में विचरती हुई इंद्रियों में से मन जिस इंद्रिय के साथ रहता है वह एक ही इंद्रिय इस अयुक पुरुष की बुद्धी को हर लेती है इसलिए हे महाभावो जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विश्यों से सब प्रकार निग्रह की हुई है, उसी की बुद्धी स्तिर है संपोन प्राणियों के लिए जो रात्री के समान है, उस नित्य ग्यान स्वरूप परमानंद की प्राप्ती में स्थित प्रग्य योगी जागता है और जिस नाश्वान सांसारिक सुख की प्राप्ती में सब प्राणी जागते हैं, परमात्मा के तत्वों को जानने वाले मुन के लिए यह रात्री के समान है जैसा नाना नद्यों के जल सब और से परिपूर्ण अचल प्रतिष्टा वाले समुत्र में उसको विचलित ना करते हुए ही समा जाते हैं वैसे ही सब भोग जिस स्थित प्रग्य पुरुष में किसी प्रकार का विकार उत्पन के विना ही समा ज होता है भोगों को चाहने वाला नहीं जो पुरुष संपोन कामनाओं को त्याक कर मम्ता रहित अहंकार रहित और स्प्रीहार रहित हुआ विचरता है वही शांती को प्राप्थ होता है अर्थार्थ वह शांती को प्राप्थ होता है हे अर्जुन यह ब्रह्म को प्राप्थ पुरुष की स्थिती है इसको प्राप्थ होकर योगी कभी मुहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस ब्रहमी स्थिती में स्थित होकर ब्रह्मानत को प्राप्थ हो जाता है ओम इती श्रीमद भगवद गीता रूपी भगवद गीता उपनिशद एवं प्रह्म विद्या तथा योग शास्त्र विशयक श्री कृष्ण और अर्जुन के सन्वाद में साख्य योग नामक दूसरा अध्याई झाल